Paytm ko chalu kaise karen, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कंप्लीट प्रोसेस। Paytm को चालू करने के लिए सबसे पहले आप प्ले स्टोर से Paytm एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे, या नहीं तो नीचे दिए गए लिंक डिस्क्रिप्शन में क्लिक करके आप एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर सकते हैं। और इंस्टॉल करने के बाद आप इसे ओपन कर लेंगे। तो यहाँ पे अपना कोई एक नंबर इंटर दे देंगे, जो भी आप नंबर देंगे वह नंबर आपके बैंक के साथ जुड़ा होना चाहिए। उसके बाद आप यहाँ पे परमिशन दे देंगे। परमिशन देने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका वेरिफिकेशन किया जाएगा मोबाइल नंबर और Paytm के साथ। तो यहाँ पे ऑटोमेटिक ओटीपी यहाँ पे फिल हो जाएगा। तो यहाँ पे आपका Paytm जो है चालू हो चुका है। और यहाँ पे देखेंगे कि बैंक अकाउंट को कैसे लिंक किया जाता है और यूपीआई पिन को कैसे बनाया जाता है। तो सबसे पहले प्रोफाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। इसके बाद लिंक बैंक अकाउंट पे आप क्लिक कर देंगे। और जैसे ही आप लिंक बैंक अकाउंट पे क्लिक करते हैं तो जो भी आपका बैंक में खाता खुला है उस बैंक को आप सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे बहुत सारा बैंक आपको दिखेगा। तो सिंपली मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में खाता खुला है, तो यहाँ पे हम SBI बैंक पे क्लिक कर देंगे। जैसे ही हम SBI bank पे क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे बैंक के द्वारा वेरीफाई किया जाता है। तो यहाँ पे वेरीफाई होने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं आपका सक्सेसफुली जो है आपका बैंक अकाउंट जो है Paytm में लिंक हो जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं मेरा स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है लिंक हो चुका है। तो यहाँ पे आपको यूपीआई पिन बनाने के लिए चेंज यूपीआई पिन पे आप क्लिक करेंगे या सेटअप यूपीआई पिन का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे क्लिक करेंगे। तो जो भी आपके डेबिट कार्ड और एटीएम कार्ड है उसका एटीएम कार्ड का लास्ट का सिक्स डिजिट और यहाँ पे मंथ और एक्सपायरी ईयर इंटर करके प्रोसीड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे तो आपका यूपीआई पिन बन जाएगा। अगर आपको बैलेंस चेक करना है तो चेक बैलेंस पे आप क्लिक करेंगे और जो अभी आप यूपीआई पिन बनाए वो यहाँ पे इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ पे आपका बैंक का बैलेंस बता दिया जाएगा। अगर आप किसी भी व्यक्ति को स्कैन करके पेमेंट करना चाहते हैं तो स्कैन एंड पे पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे परमिशन आप दे देंगे। किसी भी क्यूआर कोड को आप यहाँ पे स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। और जैसे ही स्क्रॉल अप करेंगे तो यहाँ पे होम पेज पे ही आपको ऑप्शन मिल जाता है स्कैन एंड पे का। इसके बाद किसी भी मोबाइल नंबर से आप पेमेंट कर सकते हैं और यूपीआई आईडी से भी पेमेंट कर सकते हैं और बैंक अकाउंट का डिटेल भी इंटर करके आप किसी को भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे बैलेंस एंड हिस्ट्री पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप स्टेटमेंट भी देख सकते हैं कब किसको आप कितने रुपए भेजे हैं। इसके बाद आप Paytm से mobile recharge, DTH recharge, electricity pay यहाँ से कर सकते हैं, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा है। और किसी भी प्रकार का टिकट बुकिंग भी कर सकते हैं फ्लाइट या ट्रेन का।